आज जौन फिल्म लेके आए हैं उसको कोई भी इंट्रोडक्शन का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फिल्म का नाम है पठान, shahrukh khan का एकदम ब्लॉकबस्टर धमाकेदार मूवी। वैसे चैनल पर नए हैं तो चैनल को धपाक से सब्सक्राइब करके वीडियो को खट से लाइक कर दें और शुरू करते हैं आज का लत्तम चुत्तम। फिल्म के स्टार्टिंग में एगो पाकिस्तानी टकलू जनरल को दिखाया जाता है जो कि डॉक्टर के पास चेकअप कराने के लिए आया होता है, क्योंकि उसको कैंसर हो गया रहता है और उसके पास सिर्फ तीन ही साल होता है जीने के लिए। और तभी न्यूज़ चैनल पे दिखाया जाता है कि इंडियन सरकार कश्मीर से तीन सौ सत्तर हटा दिया है, जिसके बाद कि वो टकलू का तो बीपी हाई हो जाता है, एकदम गुस्सा से तमतमा जाता है और बोलता है कि इंडिया वालों ने अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार लिया है, अब इंडिया को सबक सिखाना ही होगा। आज वो लोग कश्मीर से तीन सौ सत्तर हटाया है और कल को पीओके पे आके वो लोग कब्जिया लेगा। इसीलिए टकलू एक आतंकी संगठन एक्स आउटफिट नाम के ग्रुप के लीडर के पास फोन करता है और उसको इंडिया का खात्मा का सुपारी दे देता है। फिर सीन तीन साल बाद का दिखाया जाता है एक अफ्रीका के शहर का, जहां पर कि खुले आम हथियार का खरीद बिक्री हो रहा था। वहां कोई भी आके अपना हथियार जो मन चाहे वो खरीद सकता था। वहीं पर आतंकी संगठन एक्स आउटफिट का एगो खरीदार आया हुआ होता है, जिसको कि एगो टोपी वाला जुल्फिकार एक बहुत बड़ा मिसाइल के बारे में बता रहा होता है। इस मिसाइल को ना ही कोई रडार ट्रैक कर सकता है और ना ही कोई सिग्नल रोक सकता है, बस एक बार छोड़ दो और ये सीधा अपने टारगेट को तहस नहस करके ही मानेगा। वहाँ पर एगो कलवा धड़फड़ाए हुए पहुंचता है और बोलता है कि एगो शख्स आया है जो कि रुईब के बारे में पूछ रहा है। एक्चुअली में इस मूवी में deepika padukone का नाम रुईब है। फिर इधर सीन रुईब का पता पूछने वाले शख्स का दिखाया जाता है, जिसको कि कुर्सी से बांध के एगो कलवा खतरनाक टकलू पूरा से थकुच रहा होता है, दही मुक्का घुसा मुंह कान भसका रहा होता है उसका। और वहीं पर एक्स आउटफिट का डीलर भी पहुंचता है। वो जैसे ही उसका आवाज़ सुनता है वो शॉक हो जाता है पूरा। और यहीं पे shahrukh khan का फर्स्ट लुक दिखाया जाता है, जिसका कि नाम इस मूवी में पठान होता है। पठान को जिंदा देख के वो खरीदार का होश उड़ गया होता है, क्योंकि एक्स आउटफिट वालों को लगता था कि shahrukh khan अब मर चुका है, लेकिन वो जिंदा था। इतना में shahrukh khan अपना हथकड़ी खोल लेता है कुर्सी में से और सबको लथाड़ना शुरू कर देता है। शॉटगन लेके एकदम धड़ाधड़ सबको पहले मारता है। उसके बाद उन्हीं लोगों के हेलीकॉप्टर में वो एक्स आउटफिट आतंकी संगठन का जो डीलर था उसको बांध देता है और उसी हेलीकॉप्टर के बंदूक से सबको पकड़ के भूनना शुरू कर देता है। धड़ाधड़ गोली चला के सबको मार मुर के वहाँ से वो हेलीकॉप्टर लेके वहाँ से भाग जाता है। और फिर सीन डिम्पल कपाड़िया का दिखाया जाता है, जिसको कि पूरे मूवी में बस मैम मैम ही बोला गया है। वो shahrukh khan से मिलने के लिए जाती है, क्योंकि shahrukh khan आज से दो साल पहले म्यांमार के एक लड़ाई में बहुत बुरी तरह से जख्मी हो गया होता है, जिसके वजह से सबको लग रहा होता है कि अब वो पूरी तरह से रिटायर हो चुका है इस सब काम से। लेकिन जब दो साल बाद डिम्पल कपाड़िया उससे मिलने के लिए जाती है, वो देखती है कि पूरा तरह से वो रिकवर हो चुका है, एकदम पूरा खतरनाक मसल एब्स वेब्स बना रखा है। फिर वो मैम को बोलता है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं दूसरे मिशन पे जाने के लिए। और वो जोकर नाम का एक चार लोगों के धुरंधर का ग्रुप भी बना रखा था, सबको लेके वो इंडियन सीक्रेट एजेंसी में पहुंच जाता है। और वहां पर उन लोगों का एक हेड था, कर्नल लूथर, वो सबका हेड था पूरे सीक्रेट एजेंसी का।
तो शाहरुख खान का जोकर टीम आने वाले एक खतरे के बारे में बताता है, जिसमें कि इंडिया का प्रधानमंत्री दो साइंटिस्ट के साथ दुबई जा रहे होते हैं वहाँ एक भाषणबाजी करने के लिए। और ग्रुप जोकर को पता चलता है कि एक्स आउटफिट आतंकी संगठन वहाँ कुछ उत्पात मचाने वाला है प्रधानमंत्री के ही मीटिंग में। उसके बाद कर्नल लूथरा जो कि आशुतोष राणा है, उसको लगता है कि वो प्रधानमंत्री पे ही हमला करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, जिसके बाद कि पूरा टीम को भेज दिया जाता है वहाँ पर। सब लोग प्रधानमंत्री के सिक्योरिटी में लगा हुआ था, तीन गुना बढ़ा दिया गया था प्रधानमंत्री के सिक्योरिटी को। लेकिन बाद में पता चलता है शाहरुख खान को कि इतना सिक्योरिटी में तो वो लोग हमला कर नहीं सकता है, उन लोगों का प्लान शायद कुछ और है। जब तक मैं शाहरुख खान को ये आभास हो पाता है कि वो लोग साइंटिस्ट के पीछे पड़ा हुआ है, तब तक मैं साइंटिस्ट के गाड़ी पे हमला हो जाता है। सब पुलिस वाला को मार के वो दोनों साइंटिस्ट को उठा के एगो नकाबधारी अपने गाड़ी में बिठा के लेके चला जाता है। शाहरुख खान भी एकदम पूरा से जोशिया के वो दोनों साइंटिस्ट का पीछा कर रहा होता है उसके गाड़ी में। कुछ देर तक तो काफ़ी रेस दिखाता है, दोनों एक दूसरे को पकड़ने की कोशिश में लगा हुआ रहता है, लेकिन नकाबधारी के पास मिलिट्री वाला मजबूत गाड़ी रहता है, जिससे कि शाहरुख खान के गाड़ी को ठोक देता है। शाहरुख खान का गाड़ी छिटक जाता है दूर पलटते हुए, और उसके बाद मिलिट्री गाड़ी से वो नकाबधारी बाहर निकलता है और अपना मास्क उतारता है। और फर्स्ट सीन दिखाया जाता है john abraham के फेस का इस मूवी में, जो कि इस मूवी का मेन विलेन भी है। इधर शाहरुख खान का गाड़ी पलटा हुआ था और उसका सारा दोस्त उसके साथ उसी गाड़ी में फंसा हुआ था। और वहीं पर पहुंचता है john abraham, जो कि काफ़ी सारा डायलॉगबाजी देता है और उसके पास एगो मेडल होता है जो कि उसको वीरता के लिए मिला हुआ होता है। और वो बताता है कि ये मेडल हमको हमरे मरने के बाद मिला था, लेकिन वो अब भी जिंदा था। बोलता है कि जब मैं रॉ में था तो अपने देश के लिए मैंने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, जिसके बदले कि मुझे कभी कुछ नहीं मिला, और मरने के बाद ये वीरता का मेडल मिला है हमको। जॉन बोलता है कि पठान, मैंने तुम्हारे बारे में काफ़ी सारे किस्से सुने हुए हैं, तुम काफ़ी बहादुर हो, तुमसे मिलने का काफ़ी तमन्ना था हमको, लेकिन आज ये आखिरी मुलाकात है हम लोगों की। ये बोल के john abraham वहाँ से जाने लगता है। शाहरुख खान के गाड़ी से पेट्रोल चू रहा होता है, जो कि काफ़ी दूर तक चू के चला गया होता है। john abraham जाते हुए उस पेट्रोल पे अपना गोली चला देता है, जिसके चिंगारी से कि पेट्रोल में आग लगते हुए उसके गाड़ी की तरफ आ रहा होता है। शाहरुख खान किसी तरह से अपने गाड़ी से बाहर निकल जाता है और अपने एक दोस्त को भी बाहर निकाल लेता है, लेकिन तब तक में गाड़ी ब्लास्ट हो जाता है। शाहरुख के टीम का एक मेंबर जल के मर जाता है। john abraham गाड़ी से जाते हुए एगो हेलीकॉप्टर मंगवाता है अपना, जिसमें कि एगो साइंटिस्ट को रस्सी के सहारे भेज देता है, लेकिन तब तक में शाहरुख खान वहां पहुंच जाता है एगो और हेलीकॉप्टर लेके। शाहरुख खान john abraham के गाड़ी पे कूद के दूसरे वाले साइंटिस्ट को अपने हेलीकॉप्टर में भेज देता है रस्सी के सहारे। दोनों के बीच काफ़ी देर तक लतमृदंग चलता है, वन वी वन, खूब एक दूसरे को लथाड़ता है, एक दूसरे को लतियाता है। लेकिन आखिरकार शाहरुख खान एगो साइंटिस्ट को बचाने के चक्कर में john abraham को वहां से जाने देता है एगो साइंटिस्ट को लेके हेलीकॉप्टर के साथ। फिर इधर इंडियन हेडक्वार्टर में कर्नल लूथरा शाहरुख खान को john abraham के बारे में सारा स्टोरी बताता है, जिसमें कि दिखाया जाता है कि john abraham को कुछ कलवा अफ्रीकन सब उल्टा लटकाया हुआ रहता है और उसके प्रेग्नेंट वाइफ को चेयर में बांधा हुआ होता है। उसके वाइफ के पेट पे बड़का वाला बंदूक रख के पूरा से दंदना देता है करिया अफ्रीकन, जिसपे कि john abraham जोर जोर से धकर रहा होता है नो नो, लेकिन इससे कुछ नहीं होता है। और फिर सीन दिखाया जाता है कर्नल लूथरा और शाहरुख खान का।
पर कि शाहरुख खान बोलता है, मैंने नफरत देखा है उसकी आंखों में, उसे सही गलत अच्छे बुरे से कोई मतलब नहीं है, वो बस बदला चाहता है, इसीलिए उसे रोकना बहुत मुश्किल है। शाहरुख खान अपनी टीम के साथ पता लगाता है कि जिन लोगों को ये लोग दुबई में मारा था उनके अकाउंट में कुछ ही दिन पहले डॉक्टर रुबीना जो कि पाकिस्तानी थी उसके अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र किया गया था, कि अभी स्पेन में है। और फिर शाहरुख खान पहुंच जाता है स्पेन और वहां पहुंचते ही वही विवादित गाना हमें तो लूट लिया इश्क वालों ने, जिसमें कि deepika padukone भगवे कलर का वो बिकनी पहनी है जिसमें बोला जा रहा है, वही गाना चल रहा होता है। और उसमें शाहरुख खान भी कुछ देर तक मटकाता है कमर और उसके बाद फिर दीपिका का पीछा करते हुए वो जॉन अब्राहम के पास पहुंच जाता है और जॉन अब्राहम उसको धर दबोचता है। और फिर जॉन अब्राहम शाहरुख खान से बोलता है कि उसको जितना भी क्लू मिला था जिसके वजह से कि वो यहाँ तक आ पाया है, वो सब जॉन अब्राहम ही क्रिएट किया था उसको यहाँ तक बुलाने के लिए। और फिर शाहरुख खान को अपने साथ मिल जाने का ऑफर देता है, लेकिन शाहरुख खान मना कर देता है। जिसके बाद कि जॉन अब्राहम शाहरुख खान को वहाँ पे मार देने के लिए बोल के हेलीकॉप्टर में बैठ के वहाँ से चला जाता है। लेकिन deepika padukone अपना पल्ला बदल लेती है, वो जॉन अब्राहम को धोखा देके शाहरुख खान के साथ मिल जाती है और सब सिपाही सबको वहाँ पर लथाड़ना शुरू कर देती है। पर का अधिकांश लड़ाई दीपिका ही लड़ती है, शाहरुख खान तो बस देखता ही रह जाता है। और उसके बाद दीपिका को गोली लग जाता है, जिसके वजह से कि शाहरुख खान एक दो गोली चलाता है और वहाँ से समुंदर में कूद जाता है। सीन एक कमरे का दिखाया जाता है जहाँ पे कि दीपिका को 16 घंटे के बाद होश आता है, जिसपे कि शाहरुख खान बोलता है कि किसी भी वाइटल ऑर्गन पे गोली नहीं लगा है, इसीलिए तुम सेफ हो। उसके बाद दीपिका अपने पिताजी के बारे में बताती है। उसके पिताजी मिडिल ईस्ट में एक पत्रकार थे जो कि काफ़ी सारा इधर उधर का बात पूछ रहे थे लोगों से और उनके बारे में छाप रहे थे, इसी वजह से उनको काफ़ी टॉर्चर किया गया और उनको मार दिया गया। उसके बाद दीपिका और उसकी मम्मी पाकिस्तान चली गई और नाम बदल के वहाँ पर मेडिकल का पढ़ाई करने लगी, जिसके बाद कि वो डॉक्टर बन गई और उसके बाद देश का सेवा करने के लिए वो पाकिस्तान के सीक्रेट एजेंसी में शामिल हो गई। जिम जो कि जॉन अब्राहम का नाम है इस मूवी में अंडरकवर एजेंट बन के उसके साथ रह रही थी। लेकिन अब रक्त बीज नाम का कोई तो चीज़ है जो कि बहुत खतरनाक है और वो रसिया के डीलर से जॉन अब्राहम खरीदने वाला है एक सप्ताह के बाद। और उससे पहले ये चाहती है कि शाहरुख खान के साथ मिल के वो रक्त बीज वहाँ से चुरा ले ताकि जॉन अब्राहम के हाथ वो ना लग सके। फिर शाहरुख खान अपने मैम से बात करता है, जिसमें कि ये पता चलता है कि शाहरुख खान 3 साल तक रूस में था, जिसके वजह से कि रूस के हर एक गली को जानता है, इसलिए वो जॉन अब्राहम से पहले वो रक्त बीज को वहाँ से चुरा सकता है। मैम उसको मना कर रही होती है वो करने से, लेकिन शाहरुख खान किसी न किसी तरह से मैम को मना लेता है इस मिशन के लिए और फिर पहुंच जाता है मॉस्को। वहाँ पर शाहरुख खान बताता है कि रक्त बीज जिस बिल्डिंग के लॉकर में है उस लॉकर को ना ही काटा जा सकता है, ना ही तोड़ा जा सकता है, ना ही जलाया जा सकता है, किसी भी तरीके से खोला नहीं जा सकता है। उसका एक ताला और एक चाबी है जो कि दो अलग अलग लोगों के पास है। लॉकर से 12 किलोमीटर और 16 किलोमीटर दूर अपोजिट डायरेक्शन में एगो बुढ़ा और बुढ़ी के पास है, जो कि उन दोनों के ऑफिस में लॉकर में रखा हुआ है और उस लॉकर को खोलने के लिए उन दोनों का फिंगरप्रिंट चाहिए होगा। उस ताला चाबी को हासिल करने के 10 मिनट बाद ही लॉकर तक जाके उस दोनों ताला चाबी को फिट करके उस लॉकर से सामान निकाल के भाग जाना होगा, नहीं तो वो लॉकर पूरी तरह से बाहर से लॉक हो जाएगा जब तक कि सिस्टम को फिर से रीसेट न किया जाए। इसलिए हम लोगों के पास वो दोनों ताला चाबी को उठाने के बाद सिर्फ 10 मिनट होगा।
किसी तरह से deepika padukone जाके वो बुढ़ा से उसका फिंगरप्रिंट ले आता है और इधर shahrukh khan जाके वो बुढ़िया से उसका फिंगरप्रिंट ले आता है। ये लोग दो गो प्राइवेट हेलीकॉप्टर भी हायर किया हुआ था ताला चाबी चुराने के बाद सीधा वॉल्ट तक जाने के लिए, क्योंकि इतना भीड़ रहता है मॉस्को में कि उस भीड़ में 10 मिनट में उस वॉल्ट तक पहुंचना नामुमकिन था दोनों के लिए। सारा प्लानिंग कर लेने के बाद शाहरुख और दीपिका के बीच का कुछ इमोशनल सीन्स दिखाया जाता है, जहाँ पे कि shahrukh khan अपना सबसे पहला मिशन deepika padukone को बताता है, जिसमें कि वो बोलता है कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों मिल के अफगानिस्तान पे वहाँ का एक तालिबानी खतरनाक बुढ़ऊ को मारने के लिए गया हुआ था। वहाँ पर कि जब अमेरिका मिसाइल छोड़ दिया था तब इन लोगों को आखिरी टाइम में पता चलता है कि जिस बुढ़ऊ को हम लोग मारने के लिए आए हुए हैं वो गलत आदमी है। एक्चुअली में दोनों बुढ़ऊ का नाम एक ही था, लेकिन ई वाला जो था ई वहाँ पर एक मदरसा में टीचर था। ई लोग वहाँ पर तालिबानी लीडर को मारने के लिए गया हुआ था, लेकिन वो मिसाइल का टारगेट जो था वो मोबाइल पे सेट किया हुआ था उस बुढ़ऊ का। तो उस बुढ़ऊ से मोबाइल लेके भागता है और आखिरी वक्त में हवा में फेंक देता है, जिसके वजह से कि मिसाइल से टकराते ही मोबाइल ब्लास्ट कर जाता है। जिसके ब्लास्ट के झटके के वजह से shahrukh khan एक महीने तक वहीं पर अफगानिस्तान में बेहोश पड़ा हुआ था कोमा में। होश में आने के बाद काफ़ी लगाव हो जाता है shahrukh khan को उस गांव के लोगों से, क्योंकि वो लोग डेली दुआ मांगता था shahrukh khan के लिए जब तक shahrukh khan कोमा में था। shahrukh khan दीपिका से बोलता है कि वो कम से कम हर ईद में उन लोगों के पास जाके उनके साथ मनाना चाहता है, लेकिन ये मुमकिन नहीं होता है उसके लिए। फिर सीन दूसरे दिन का दिखाया जाता है, जहाँ पे कि shahrukh khan और deepika padukone दोनों ताला चाबी के पीछे चला जाता है और किसी किसी तरह से दोनों ताला चाबी हासिल कर लेता है और अपने अपने बिल्डिंग के छत पे पहुंच जाता है, जहाँ पे कि वही B G M I PUBG वाला स्टाइल में गुब्बारा को हवा में छोड़ता है और रस्सी के सहारे उसका दूसरा छोर अपने सूट में बांध लेता है। और जैसे ही हेलीकॉप्टर आता है वो दोनों को उड़ा के लेके चला जाता है और उसी बिल्डिंग के ऊपर में ले जाके छोड़ देता है। इसके अंदर की वॉल्ट था, वो बिल्डिंग के ऊपर पूरा शीशा लगा हुआ था। ये दोनों फिसलने लगता है, लेकिन किसी किसी तरह से मुश्किलों का सामना करते हुए अंदर तक घुस जाता है शीशा वीसा को काटते हुए। वॉल्ट के अंदर एक खुफिया जगह पर उस रक्तबीज को रखा हुआ था, जहाँ पे कि shahrukh khan कूद जाता है उसको लेने के लिए और लेके वो deepika padukone की तरफ फेंक देता है। जिसके बाद कि deepika padukone उस टनल में से shahrukh khan को बाहर नहीं निकालती है और उसके बाद सब कुछ shahrukh khan को समझ आने लगता है। एक्चुअली में john abraham उसको चुरा नहीं पा रहा था वहाँ से, क्योंकि उसके पास इतना सोर्स नहीं था कि shahrukh khan 3 साल तक यहाँ रशिया में रहा हुआ था, इसीलिए उसको यहाँ का हर एक बात पता था और इसीलिए वो उसको चुरा सकता था। इसीलिए deepika padukone और john abraham मिल के प्लान बनाया था shahrukh khan को बेवकूफ़ बनाने का, वो रक्त बीज उसके हेल्प से वहाँ से चुरा के लेके जाने का। रशिया के एक ट्रेन का सीन दिखाया जाता है, जिसमें कि shahrukh khan को हथकड़ी लगा के एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा रहा होता है सब फौजी सबके साथ। shahrukh khan का शर्ट फटा हुआ था, नाक उक से खून बह रहा था, पूरा लहूलुहान था। इसका मतलब कि उनको पहले ही बहुत थकचा हुआ था सब रशियन ऑफिसर सब। और उसके बाद भी जब एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाया जा रहा था, वहाँ पे भी वो लोग पूरा प्लानिंग किया हुआ था इसको कूटने का।
लेकिन शाहरुख खान भी कम नहीं था, वो भी पूरा से एकदम लड़ाई शुरू कर दिया, दोनों तरफ से मुठभेड़ शुरू हो गया, एक दूसरे को लथाड़ना शुरू कर दिया। शाहरुख खान कितनों वो मारे उन लोगों को, फिर वो लोग उठ के खड़ा हो जाए। अंत में थक हार के शाहरुख खान एक कोने में बैठ गया और फिर ट्रेन का छत तोड़ के सलमान भाई का एंट्री हुआ और वो भी एकदम मुसलमाना गमछा लेके आया हुआ था, एकदम से वो भी लड़ाई शुरू कर दिया। लड़ाई में कतनों थोकचे गुंडा सबको, वो लोग मरने का नाम ही नहीं ले रहा था। उसके बाद शाहरुख खान क्या किया, एगो बमे का पिन निकाल लिया, वो बम उस केबिन में ब्लास्ट हो गया। शाहरुख और सलमान खान को एक खरोंच तक नहीं आया। सलमान खान तो बिल्कुल चिकना ही रह गया, उसका सटवट कहीं कुछ जला ही नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। शाहरुख खान को तो चलो पहले से ही बहुत खरोंच पड़ा हुआ था, लात जूता बहुत खाया हुआ था, पहले से ही खून वून निकला हुआ था, लेकिन सलमान खान को कुछ भी नहीं हुआ, बस यही दोनों बचा, बाकी सब तो धुआं धुआं हो गया। ये फाइट 15 से 20 मिनट तक चला होगा एकदम पूरा से। एक हेलीकॉप्टर को मार के गिरा दिया ये लोग, पूरा ट्रेन को खाई में गिरा दिया, सिर्फ यही दोनों जिंदा बचा वहाँ पे। सलमान खान तो शाहरुख खान को बचा के वहाँ से निकल गया। और फिर सीन दिखाया गया प्रेजेंट टाइम का, जहाँ पे कि फिर से शाहरुख खान को deepika padukone का कुछ क्लू मिला, जिसका पीछा करते हुए पेरिस पहुंच गया deepika padukone के पास। क्योंकि ये क्लू deepika padukone खुद ही दी थी, इसीलिए शाहरुख खान उसको डायरेक्ट गोली नहीं मारता है और उसको होटल में लाके उससे पूछताछ करने लगता है। deepika padukone बताती है कि हम लोग जो रक्तबीज चुराए थे वो स्मॉल पॉक्स का वायरस है और तुम लोगों का साइंटिस्ट को जो दुबई में किडनैप किया था वो उसी वायरस को म्यूटेट करने के लिए किया गया था। उस वायरस को म्यूटेट करके अब इतना पावरफुल बना दिया गया है जो कि पूरा एक शहर को तबाह कर सकता है और वो तबाह करने के बाद ख़त्म हो जाएगा अपने आप। तो पॉक्स जिसको कि माता भी बोलते हैं हम लोग, उसका इलाज हर एक देश के पास है, लेकिन ये म्यूटेट वाला वर्जन जो है इसका इलाज किसी के भी पास नहीं है। इस काम के लिए john abraham को पैसा और टारगेट हमारे ही टकलू जनरल ने दिया है, जब तुम लोगों ने 370 हटाया था कश्मीर पे से। फिर deepika padukone बताती है कि उसको पहले पता नहीं था कि रक्तबीज क्या है और उसका क्या काम है, इसीलिए वो उसका साथ दे रही थी। लेकिन जैसे ही उसको पता चला कि रक्तबीज से लोगों का मौत हो सकता है, उसके बाद वो उसका साथ छोड़ दी। शाहरुख खान को क्लू देके यहाँ पेरिस तक बुलाई है ताकि वो दोनों मिल के john abraham को रोक सके। शाहरुख खान को उस पर थोड़ा मोड़ा भरोसा होने लगता है और उसके बाद वो पूछता है कि वो सीक्रेट लैब कहाँ है जहाँ पर कि उस वायरस को म्यूटेट किया जा रहा है। तब deepika padukone उसको सब कुछ बता देती है और बोलती है कि 2 दिन के बाद वहाँ पर john abraham आने वाला है उस म्यूटेट हुए वायरस को ले जाने के लिए वहाँ से। और फिर सीन 2 दिन बाद का दिखाया जाता है जहाँ पे कि deepika padukone उसी लैब में होती है और वहाँ पर john abraham हेलीकॉप्टर से पहुँचता है। साइंटिस्ट वो वायरस को म्यूटेट करके 2 गोला के अंदर एक सीक्रेट तरीके से कैद करके रख दिया था, जो कि john abraham ही उसको बोला था। उन दोनों गोला को लेके जाने ही वाला रहता है john abraham कि तब तक में शाहरुख खान अपना 4-5 ठो लौंडा सबके साथ वहां पे पहुंच जाता है ऊपर से शीशा तोड़ते हुए। दोनों तरफ से बंदूकबाजी पूरा से शुरू हो जाता है, एक दूसरे को छिटकाना शुरू कर देता है। john abraham भी देखने के लिए पहुंचता है कि आखिर कौन आ गया है अंदर। जैसे वो शाहरुख खान को देखता है वो पहुंच जाता है वो दोनों गोला को लेके वहां से भागने के लिए। लेकिन deepika padukone पहले ही वहां पे सब सिपाही सबको मार के वो दोनों गोला पैक करके वहां से भागने वाली रहती है।
जॉन अब्राहम उस साइंटिस्ट को गोली मार देता है और deepika padukone पे भी गोली चलाता है। दीपिका गोली से बचने के लिए छुपती है, लेकिन वो बैग वहीं छोड़ देती है, जिसको कि लेके जॉन अब्राहम बाइक पे वहां से भाग जाता है। और फिर मस्त सा बर्फ दिखाया जाता है, चारों ओर उजला उजला, पता नहीं कौन सा मोटरसाइकिल लेके भाग रहा था जॉन अब्राहम, और वही मोटरसाइकिल लेके पीछे से shahrukh khan भी पीछा करना शुरू कर देता है इसका। पूरा से एकदम फास्ट एंड फ्यूरियस बना के रख देता है दोनों। हाँ, बस वही फास्ट एंड फ्यूरियस में कार था और यहाँ मोटरसाइकिल लेके दौड़ रहा है दोनों ठो, सस्ता बजट की वजह से। बाइक के रफ्तार और ये दोनों के नोक झोंक के वजह से जॉन अब्राहम के बैग से दोनों गोला बर्फ पे गिर जाता है और वो स्लाइड करने लगता है काफ़ी दूर तक। और वहीं पर deepika padukone भी पैर में स्लाइडर लेके पहुंच जाती है बर्फ पे स्लाइड करने के लिए। और जॉन अब्राहम एक गोला लपक के ले लेता है अपने पास, लेकिन दूसरा गोला के लिए जब जा रहा होता है तो deepika padukone पहुंच जाती है और वो गोला को उठा लेती है। जॉन अब्राहम पूरा पीछा करता है deepika padukone का, और shahrukh khan भी जॉन अब्राहम का पीछा कर रहा होता है बाइक से। लेकिन जॉन अब्राहम वहां से जाने के लिए deepika padukone को पानी में गिरा देता है एक बम ब्लास्ट करके। वो गोला के साथ पानी में गिर जाती है, जिसको बचाने के लिए shahrukh khan भी उस पानी के अंदर चला जाता है और जॉन अब्राहम वहां से भाग जाता है एक ठो गोला लेके। शाहरुख दीपिका को लेके जॉन अब्राहम के research फैसिलिटी में पहुंचता है, जहां पे कि इंडिया से सब सुपीरियर ऑफिसर सब पहुंच चुका था, और वहां पर deepika padukone को पकड़ लेता है इंडियन ऑफिसर सब, क्योंकि वही सिर्फ जिम के बारे में सबसे अधिक जानती थी, उसी के वजह से ये वायरस बाहर निकला था। फिर उस गोला को लेके इंडिया जाया जाता है, जहाँ पे कि उसको एगो सीक्रेट कमरे में खोला जाना था, और वहीं पर मैडम भी पहुंचती हैं स्पेशल सूट पहन के। उस गोला को खोला जाता है तो उसमें बस पानी निकलता है आखिरी में। जिसके बाद कि जॉन अब्राहम का एक वीडियो कॉल आता है सारा सिस्टम को हैक करके, और इन लोगों को फिर बताता है वो कि पहला लेयर में कुछ भी नहीं था, वो खाली था, लेकिन दूसरे लेयर में एक ऐसा केमिकल था जो कि हवा के साथ मिलके प्लास्टिक को खुरेदने लगता है, जिससे कि उन लोगों का सूट बना हुआ था। और तीसरे लेयर में था उसका खतरनाक वायरस रक्त बीज, आखिरी में सिर्फ पानी, क्योंकि मरते हुए पानी को न तरसे ये लोग। बताता है कि अब तुम लोगों को सबसे अधिक दर्द का अनुभूति होगा, दर्द से तुम लोग छटपटाओगे। अगर दर्द को एक से दस के स्केल में मापा जाए तो यहाँ पे तुम लोगों को बारह चौदह लेवल का दर्द होगा और इसी चीज़ से तुम लोग मर जाओगे। और फिर ये लोग अपने सूट को देखता है जो कि प्लास्टिक का बना हुआ था, वो वायरस के वजह से छेद होने लगता है उसमें, जिसके बाद कि उसकी मैम जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के बोलने लगती है कि पूरा लैब को लॉक कर दो। वहीं पर दौड़ते हुए shahrukh khan भी पहुंच जाता है और shahrukh khan और उसके मैडम के बीच काफ़ी देर तक डायलॉगबाजी चलता है। पूरा से वो भी डायलॉगबाजी देती है कि तुम ही एक ऐसे शख्स हो जो सबको जोड़ के रख सकते हो, अगला वाला मूवी जो आने वाला है उसके लिए सब डायलॉगबाजी रहता है। और बोलती है कि उसको ऐसा मौत देना कि वो मौत को तरसे। उसके बाद पूरे लैब में बम लगा दिया जाता है ताकि उस लैब को उड़ा दिया जा सके। और मैडम लैब के अंदर एक गन था, वो गन निकाल के अपने आप को शूट कर लेती है, धड़ाधड़ गोली चलना शुरू हो जाता है, सब बंदूक उठा उठा के अपने आप को गोली मार रही होती है उसके अंदर जो जो भी होता है। और उसके बाद जोर का ब्लास्ट होता है और पूरा लैब उड़ जाता है। फिर बहुत सारा नेता और इंडियन ऑफिसर सब बैठा होता है वीडियो कॉल पे जॉन अब्राहम के साथ। जॉन अब्राहम उसको वो आखिरी गोला और एक मिसाइल दिखा के बोलता है कि ये मिसाइल तैयार है किसी भी इंडियन शहर पे गिरने के लिए, जहाँ पे भी हम बोलेंगे वहाँ गिरेगा ये, और इस गोला के साथ गिरेगा। तुमने अपने लैब को तो उड़ा दिया।
ये वायरस मिसाइल के साथ जिस भी शहर पे गिरेगा क्या उस शहर को भी तुम लोग पूरी तरह से उड़ा दोगे? फिर कर्नल लूथर पूछता है कि तुम चाहते क्या हो, मनसा अपना बताओ। फिर john abraham बताता है कि तुमको नेगोशिएट करना होगा पाकिस्तान के टकलू जनरल से, क्योंकि वही हमको पैसा दिया है ये सब करने के लिए। और टकलू चाहता है कि 24 घंटे के अंदर अंदर तुम अपना सारा ऑफिसर, सारा मिलिट्री और सारा टैंक को कश्मीर से बाहर निकाल लो, वहाँ एक भी इंडियन झंडा दिखना नहीं चाहिए। बाद वहाँ का सब ऑफिसर सब shahrukh khan से बोलता है कि इसको किसी तरह से लथाड़ो जल्दी से, नहीं तो हम सब तबाह हो जाएंगे। और उसके बाद shahrukh khan पहुंच जाता है deepika padukone के पास, वहाँ पे कि deepika padukone को इंडियन आर्मी सब पूरा से टॉर्चर कर रहा होता है। shahrukh khan वहाँ से उसको किसी तरह से बचा के लेके भाग जाता है। और फिर सीन दिखाया जाता है john abraham का, जहाँ पे कि वही टकला जनरल पहुँचता है। john abraham उससे बोलता है कि इंडियन वाले कभी कश्मीर नहीं देंगे, जिसके बाद वो टकलू बोलता है कि चलो अपना पेमेंट लो और शुरू करो तबाही। टकलू पेमेंट कर ही रहा होता है कि तब तक में उसका एगो ऑफिसर आके वो टकलू को एगो वीडियो दिखाता है, जिसमें कि अफगानिस्तान में जहाँ पे ये लोग था वहाँ से 200 किलोमीटर दूर एगो शहर में ही स्मॉल पॉक्स फैल गया हुआ था और सारा लोग मरा पड़ा था। जिसके बाद कि टकलू पूरा से गुस्सा हो जाता है कि तुम बोला था कि सिर्फ तुम्हारे पास है, अब दूसरों के पास भी कैसे मिल गया है। उसके बाद पेमेंट रोक देता है करना, जिसके बाद कि john abraham अपना आदमी को भेजता है वहाँ देखने के लिए। सब लोग हेलीकॉप्टर से पहुँचता है वहाँ और तब पता चलता है कि shahrukh khan गाँव वाला सबके साथ मिल के प्लानिंग किया था, जिसके बाद कि उस सबको पकड़ के वहीं लथाड़ देता है और उ लोग का व्हाइट कलर का ड्रेस पहन के ये लोग हेलीकॉप्टर में बैठ के चले आता है इनके जगह पर। और यहाँ पर john abraham shahrukh khan को देखते ही मिसाइल का बटन दबा देता है, जिसके बाद कि 2 मिनट के बाद मिसाइल छूटने वाला होता है वहाँ से। और shahrukh khan बोलता है कि इस मिसाइल के अंदर वो गोला है कि नहीं है चेक करो, जिसके बाद कि उस मिसाइल को वो लोग खोलने लगता है। इधर john abraham एक उड़न तस्तरी पहन के वहाँ से उड़ जाता है, जिसके बाद कि shahrukh khan भी पीछे से आता है और एक और उड़न तस्तरी वहाँ पर पड़ा हुआ होता है, उसको पहन के shahrukh khan भी उसके पीछे पड़ जाता है। deepika padukone के जी एफ के रॉकी भाई की तरह बड़ा वाला मशीन गन उठा के एकदम पकड़ के पूरा से भूनना शुरू कर देता है। और उसका एगो साथी जो रहता है वो मिसाइल को डिफ्यूज़ करने में लगा हुआ रहता है। john abraham shahrukh khan के उड़न खटोला के पीछे पहुंच जाता है और shahrukh khan पे पूरा से गोली बरसाना शुरू कर देता है। आखिरकार मिसाइल को डिफ्यूज़ कर दिया जाता है और इधर john abraham और shahrukh khan के बीच मुठभेड़ चल रहा होता है। john abraham shahrukh khan के उड़न खटोला को पूरी तरह से तहस नहस कर दिया होता है। इधर जब मिसाइल को खोला जाता है तो उसके अंदर वो गोला होता ही नहीं है, जिसके बाद कि दीपिका बताती है shahrukh khan को, और shahrukh khan का उड़न खटोला तो पूरी तरह से टूट ही गया होता है। उसके बाद वो जंप करके अब्राहमे के उड़न खटोला के ऊपर चढ़ जाता है और दोनों एगो घर में जाके गिर जाता है। इधर deepika padukone को पता चलता है कि जो गोला है वो एगो एरोप्लेन में रखा गया है, जो एरोप्लेन की अभी दिल्ली में लैंड होने ही वाला है। ये बात दीपिका पठान और कर्नल लूथरा को बताता है। कर्नल लूथरा उस एरोप्लेन को हवा में ही रुकने के लिए बोलता है। john abraham shahrukh khan को दिखाता है एगो डेटोनेटर, बोलता है इस डेटोनेटर तक अगर तुम पहुंच जाते हो और इसका स्विच दबा देते हो तो तुम उस बम को फटने से रोक सकते हो।
john abraham उस डेटोनेटर को अपने जैकेट में खोस लेता है। शाहरुख खान तो पूरा से लंगड़ा रहा होता है, बेचारा को बहुत चोट लगा होता है ऊपर से गिरने की वजह से, लेकिन john abraham पूरा से तंदुरुस्त रहता है। फिर शाहरुख खान को लथाड़ना शुरू करता है, पूरा से थकुचता है शाहरुख खान को, एकदम उठा उठा पटकता है इधर से उधर। लेकिन आखिरकार शाहरुख खान को तो सब लोगों को बचाना था। इधर कर्नल लूथरा को सब लोगों को बचाने के लिए उस पूरे एरोप्लेन को उड़ाना पड़ता है, इसीलिए वो एक मिसाइल छुड़वा देता है इधर से। लेकिन शाहरुख खान किसी न किसी तरह से उछलते हुए john abraham के पास पहुंच जाता है और उससे वो डेटोनेटर ले लेता है। शाहरुख खान के पेट में चक्कू भोंक देता है, लेकिन फिर भी वो किसी तरह से बचा हुआ रहता है और बटन को दबा देता है, जिसके बाद कि उस गोला के ऊपर का टाइमिंग बंद हो जाता है, जो कि आखिरी का तीन सेकंड बचा हुआ था। उसके बाद उस प्लेन का पायलट कर्नल लूथरा को बताता है ये बात, और कर्नल लूथरा उस मिसाइल को हवा में ही ब्लास्ट करवा देता है। सब लोग सुरक्षित बच जाता है उस प्लेन का। शाहरुख खान लपेट के john abraham को पहाड़ी से नीचे गिरा देता है और फिल्म यहीं खत्म हो जाता है। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को धपाक से सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। हम मिलते रहेंगे इसी तरह के बवाल मूवी के साथ, तब तक के लिए बाय।